कि आप बहुत भनिवाद सर्थ की आप जो है डित्ती मैडम की हिर्प करने के रिए सामने आये हैं तो मैडम सबसे पहले को जाना चाहिए कि क्या कुछ प्रॉब्लम है आपके हस्बेंट को मेरे हस्बेंट संदीप चंद्रा लास्ट में 27 जुलाइक को नाना वटी में कोविट के कारण एडमीट हुए जिन्मन का 90 पर सेंट लंग्स जैमेग बत हुआ और यह ट्रीटमेंट लंबा चला और हमने अब रिकवर भी हो गया है वैसे थोड़ा बहुत लेकिन जितना हम लोग कर सकते थे पैसे कम ने किया लेकिन आब हम थोड़ा प्रॉब्लम में हैं तो अब थोड़ा पैसे का प्रॉब्लम में और मेरा जहां तक लग रहा है वन वीक का शटोर टाइम लगेगा बाकि जो यसे डॉक्टर बोलेंगे हम दो उनके करेंगी वैसे. सर के साथ में आपकी मुलाइक तैसे हैं अगर आपको बदा सकते हैं? मुझे किसी नमबर दिया ईनका कि ये हल्प करते हैं. और सुनेंगे आपकी और जैसा कि उन्होंने एक बोला वैसा हुआ भी, मेरे फोन करती मिला इनकी तरफ से पूरा रेस्पॉंस आया और पॉस्टिव रेस्पॉंस आया और जित्ती जल्दी हो सका तो इन्होंने बात सुनी और समझी और हमारी मदद की है जी जी अगें सर बहुत बहुत था चैसे सर अपकी मुलाकात हुई मैं तो अभी इनसे पांच मिनिट पहले मिला इंसे फोन पर बात हो रही थी इन्होंने मुझे अचानक चार-पांच दिनों पहले एक फोन किया अक्सर में फोन उठाता भी नहीं अगर अन्नों नमबर हो पर पता नहीं एक ऊपर की आवास सी तो फिर मैंने इनका फोन उठाया फिर इन्होंने पूछा कि आप शेकर सुमन बोले मैंने गाज जी उन्होंने कहा कि आप किसी काइस्ट ओगनाइजेशन से कनेक्टेट हैं या नहीं मैंने कहा बोलिये फिर भी आपको क्या चाहिए तो उन्होंने फिर जो आपको अभी दास्तान सुनाई पूरी इनके हजबन जो हैं वो कोविट सेफेक्टेड हैं और क्रिटिकल कंडिशन में 90% लंग जो उनके डैमेज हो चुके हैं और आर्थी का मजबूरी ये आ गई है कि एक महिने से ट्रीटमेंट के बाद जो बिल आया ह होता है मदलब ठीक है आप लोग पैसे कमा रहे हैं अधिन लोग भी आते हैं और बहुत सारे पैसे कमाते हैं पर इंसानियत के तोकर प्र कम कुछ लोगों को तो आप लोगों को भी में मत्यत करनी चाहिए बहराल मैंने कहा कि मुझसे जो हो सकता है यत शक्ति मैं कर पाउंगा मैं करूंगा और फीर मैंने इन से राशी पूची तो ने कहा कोई three, four लाग की जरूर्ट है तो मैंने कहा कि इसका आहाब貜ा मैं पहल करता हूँ और मैं चाहूंगा और यह इसलिए हम लोग केमरे में यह बात कर रहे हैं ताकि एक जो पहल हमने किये मैं चाहूंगा कि जो डेफिशिट है यांनि कि जो अभी कमी है वो आप लों के जरीए अगर पूरा हो जाएगा जो भी आप लोग इनको दे सकते हैं 5000-10500 जो भी दे सकते हैं, कोई जुरूरी नहीं कि मदद लाकों में ही की जाए, हर कोई उस मकाम पे नहीं होता, या हर लोग का फिनाशनल करनिशन उतना अच्छा नहीं होता, मदद की भावना होनी चाहिए, तो बस इस लिहाद से मैंने उनको यहाँ पर बुलाया, और यह चेक जो अगर आप लोग कहीं प्रेरित होते हैं, और आपको यह लगता है कि यह एक बड़ा ही इंसानी जजबा है, और यह करने से आपको अगर परुपकार करने से खुशी मिले, किसी की जिन्दगी बचेगी, और किसी का भला होगा, तो जरूर करें, यह मेरे आप लोगों से हाथ जोड़ कर बिनिती है, तो मैं इश्वर से प्रातना करूँगा कि दीबती जी के जो हस्बंड है, वो बहुत जल्दी से जल्दी अच्छे हो जाएं, स्वस्थ हो जाएं, बहार आ जाएं, और जो भी इनके आर्थिक मजबूरी हैं, वो सब खत्म हो जाएं, इनके बच्चे अब ये स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, क्योंकि सारी पूझी इनके पास उन्हें हॉस्पिकल को लगा दिये हैं, और मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगा कि इनके हजबन राइटर हैं, और कि उनको काम मिले, मतलब आर्थिक रूप, आर्थिक मजबूरी की वज़े से, अ दीपती जी की मदद करें, ये इनका अकाउंट नंबर जो है, वगरो वो सब दीपती जी आपको बता देंगी, आप लोग डारेक्ली जो है, वो नानावती में, नानावती हॉस्पिरल के नाम पे पैसे जमा कर सकते हैं, या दीपती जी का अपना पॉस्णल अकाउंट है, आपकी मैं हम दोनों बहुत खुशकिस्मत जमझेंगे以क। अगर हर० आपकी मदद भी हमको मिल जाए और मैं खास दोर पर अपने आपको बहुत खुश्किस्मत समuj कूझे भाद के मेरी वजरे से अगर किसी को भी थोड़ा सा थोड़ी सी मदद मिलती है थोड़ा सा और ऐसे ही जिन्दगे चलती है समाज आगे बढ़ता है देश ह Southern हम लोग एक दूसरे को प्रेड़ित करते रहें सकते हो दोसरे को हैं इस दूसरे को मैं समाज सो करें ओ